स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए एक और अप्रेंटिसशिप आ चुकी है। अभी रिसेंट में आप देखेंगे तो अप्रेंटिसशिप IOCL में 1535 पोस्ट पे फॉर्म भरे जा रहे हैं। आप लोग ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। कैसे अप्लाई करना है वीडियो बना चुके हैं हम। यूपीपीसीएल में इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के लिए आठ सौ इक्यानवे पोस्ट पे परमानेंट जॉब आई है। बीपीसीएल में रिक्रूटमेंट आया हुआ है। इसके अलावा इकतीस सौ पंद्रह पोस्ट पे ईस्टर्न रेलवे में ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप आई हुई है। तो इन सभी फॉर्म्स को अगर आप एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। उसी क्रम में आज और एक अप्रेंटिसशिप आई है जो कि पूरी तरह से गवर्नमेंट अप्रेंटिसशिप है, उसके बारे में यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली सारी ITI की जॉब्स की अपडेट, अप्रेंटिसशिप की अपडेट, उनके फॉर्म भरने की वीडियो से लेकर ज्वाइनिंग तक की सारी अपडेट एंड ITI की पढ़ाई की वीडियोज आपको रेगुलर बेसिस पे मिलती रहेंगी। तो आज जो हम बात करने वाले हैं electronics corporation of India limited ECIL में आई हुई अप्रेंटिसशिप के बारे में बात करने वाले हैं, जिसकी एप्लीकेशन स्टार्ट डेट सत्ताईस नौ यानी सत्ताईस सितंबर से फॉर्म भरे जा रहे हैं ECIL Hyderabad के लिए। एंड लास्ट डेट जो रखी गई वो रखी गई है दस अक्टूबर। तो दस अक्टूबर के पहले पहले आपको जो है इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर लेना है। कैसे अप्लाई करना है उस पर आपको एक डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगा। उससे पहले यहाँ पे पहले देख लेते हैं नोटिफिकेशन कंप्लीट, जिससे आपको एक क्लियरिटी आ जाए कि कौन-कौन यहाँ पे एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, क्योंकि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं अप्लाई करने के लिए, इसलिए स्टार्टिंग में ही यहाँ बता देना ज़रूरी। अगर आप सिर्फ और सिर्फ तेलंगाना स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिर भी बाकी क्राइटेरिया आपको ज़रूर देखना चाहिए, जिससे इन फ्यूचर और अप्रेंटिसशिप आएँ तो आपको वो सारी चीज़ों की क्लैरिटी यहाँ पे बनी रहे। ये है यहाँ पे कंप्लीट नोटिस आप देख सकते हैं electronics corporation of India limited की तरफ से। इसमें अगर टोटल वैकेंसी आप यहाँ देखेंगे, टोटल जो वैकेंसी है वो है आपका कैटेगरी वाइज आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। टोटल सीट की अगर बात करें दो सौ चौरासी सीट पे यहाँ अप्रेंटिसशिप निकाली गई है एंड दो सौ चौरासी में से बारह सीट्स जो हैं वो PWD person with disability के लिए जो हैं यहाँ पे रिजर्व रहेंगी। तो अलग अलग ट्रेड आप देख सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की सौ पोस्ट है, fitter, R A C, M M B, turner, machinist, machinist grinder, M M tool maintenance, carpenter, COPA, diesel mechanic, plumber, S M W, इसके बाद वेल्डर एंड पेंटर। इतने ट्रेड की यहाँ पे वैकेंसी जो है निकाली गई है। जितने भी वन ईयर के ट्रेड्स हैं उनका जो स्टाइपेंड है वो सतहत्तर सौ रुपये है एंड जितने भी टू इयर्स के ट्रेड हैं उनका स्टाइपेंड आठ हज़ार पचास रुपये रहेगा। यहाँ पे एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से लेके 25 साल तक एंड ओबीसी केस में थ्री इयर्स ऐड कर दीजिए आप 28 एंड एससी एसटी के केस में 30 साल यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखा गया है। ये अप्रेंटिसशिप आपकी नवंबर 2022 से स्टार्ट होगी एंड वन ईयर के लिए रहेगी, यानी अक्टूबर 2023 तक में आपकी अप्रेंटिसशिप कंप्लीट हो जाएगी। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो एनसीवीटी में आप ITI पास होने चाहिए तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। एससीवीटी कैंडिडेट यहाँ अप्लाई नहीं कर पाएंगे।
एंड एक चीज़ और यहाँ पे अलग रखा गया थोड़ा सा, सेवेंटी परसेंट सीट्स जो हैं वो गवर्नमेंट ITI कैंडिडेट से भरी जाएंगी एंड तीस परसेंट सीट्स जो हैं प्राइवेट ITI स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे रिजर्व रखी जाएंगी। दूसरी बात, यहाँ पे ITI के मार्क्स के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है जिसकी फ़ीस भी रखी गई है। एंड यहाँ पे एक जनरल कंडीशन है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिसे सबसे नीचे लिखा गया है, वो यह है कि residents of all district of Telangana state are eligible to apply. तो तेलंगाना स्टेट के जो रेजिडेंट्स हैं सभी डिस्ट्रिक्ट्स के, वही यहाँ पे एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। ठीक, ओनली तो नहीं लिखा है बट एलिजिबल वही होंगे, उन्हें यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा। तो अगर आप बाकी कहीं से बिलोंग करते भी हैं तो इसमें अप्लाई मत कीजिएगा, क्योंकि उस केस में आपको यहाँ पे रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, पहला प्रेफरेंस नहीं मिलेगा, वैकेंसी कम है, सभी तेलंगाना स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएंगे, बाहर के कैंडिडेट्स को मौका नहीं दिया जाएगा। तो अगर आप तेलंगाना स्टेट से बिलोंग करते हैं एंड आप चैनल पर जुड़े हैं तो कमेंट सेक्शन में यस लिखिएगा। एंड अगर आप अप्लाई करने जा रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में अगर लिख देंगे आपको वीडियो चाहिए अप्लाई करने का, तो ज़रूर हम इसका अप्लाई करने का वीडियो बना देंगे। सबसे पहले आपको apprenticeship india dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। उसके बाद ई सी एल वेबसाइट से आपको जाके फिर अप्लाई करना है दस अक्टूबर से पहले पहले। इसके अलावा अगर यहाँ बात करें इंपॉर्टेंट डेट की, तो पहले हम बता चुके हैं सत्ताईस नौ से फॉर्म स्टार्ट हुआ है, दस अक्टूबर लास्ट डेट है, बीस अक्टूबर से अट्ठाईस अक्टूबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इकतीस अक्टूबर तक ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटी एंड एक नवंबर से आपकी ट्रेनिंग जो है वो स्टार्ट करा दी जाएगी, ऐसा ECIL का यहाँ पे नोटिस में कहा गया है। तो यही एक कंप्लीट नोटिस है। एंड अप्लाई करने की अगर अप्लाई करने की अगर बात की जाए तो अप्लाई करने का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ आप जुड़ जाइएगा, जिससे आपको वहाँ पे भी सारी अपडेट्स मिलती रहें। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ से आपको अप्लाई करना है। एंड स्टेट ऑफ डोमिसाइल जब आप यहाँ सेलेक्ट करने आएंगे एक बार जस्ट, तो आप यहाँ पे देखेंगे सिर्फ तेलंगाना आएगा। एंड अगर आप अदर्स के केस में करते हैं तो आप यहाँ पे जो है एलिजिबल नहीं रहेंगे। ठीक है, तेलंगाना स्टेट के अगर आप हैं तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलने वाला है। तो इस तरह से आप यहाँ रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, इसके बाद आप सबमिट कर देंगे, फिर आगे का प्रोसेस फॉलो करते हुए आप यहाँ पे आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो तेलंगाना से जो भी कैंडिडेट बिलोंग कर रहे हैं हैदराबाद से, उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो आप लोग ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिएगा। एंड अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है यहाँ से करने का तो यहाँ ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार electronics corporation of India limited में जब वैकेंसी आती है तो जो अप्रेंटिसशिप होल्डर्स होते हैं उन्हें यहाँ पे वेटेज एंड प्रेफरेंस दिया जाता है। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोग बने रहेगा चैनल पे। Thank you.